बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने इंट्रोडक्शन टू मिस्टर चिप्स किया था। आज हम लोग चैप्टर नंबर वन जो है गुड बाय मिस्टर चिप्स का उसका आगाज़ करेंगे। तो आ, इसके स्टार्ट में अगर करें तो इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स और मेन इवेंट्स जो है वो चैप्टर नंबर वन में जो चीज़ें चीज़ें आती हैं उसको डिस्कस करेंगे। आप लोगों को पता होना चाहिए कि इसमें मिस्टर चिप्स नावल में टोटल अठारह एटीन चैप्टर्स हैं। तो चैप्टर वन आज डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह जो है वो डेली एक वीडियो जो अपलोड होगी और उसमें चैप्टर वाइज हम लोग चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो चैप्टर नंबर वन में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं या मेन इवेंट्स हैं उनको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो when the novel opens Mister Chips was living, हमने यहाँ पे आउटलाइन जो है वो आउटलाइन की फॉर्म में जो है वो स्लाइड्स तैयार की हैं और जो मेन पॉइंट्स हैं उनको जो है वो आउटलाइंस बना दी गई है। <clears throat> When the novel opens, Mr. Chips was living a retired life at Mrs. Wicket. He had been living here for more than 10 years. <clears throat> ये नावल चूँकि जो है मिस्टर चिप्स की गुज़िश्ता ज़िंदगी की यादाश्त पर मबनी है, इसलिए इसको समझने के लिए टाइम फ्रेम जो है उसको ज़हन में रखना बड़ा ज़रूरी है। पहले चैप्टर में जब हमारी मुलाकात मिस्टर चिप्स से होती है तो उस वक्त उसकी उम्र जो है वो पचहत्तर साल की है। यानी ये जो चैप्टर नंबर वन में जो चीज़ हमें बताई गई है तो वो अपने स्कूल से रिटायर हो चुका है और वो रिटायर्ड लाइफ जो है वो ज़िंदगी गुजार रहा है। और उसकी उम्र कितनी बताई गई है? पचहत्तर साल, यानी सेवेंटी फाइव जो है उसकी एज बताई गई है। रिटायर हुए दस साल का अरसा जो है उसे बीत गया। तो रिटायरमेंट के बाद उन्होंने बिल्कुल जो है वो स्कूल के सामने ही एक खातून जिसका नाम मिसेस विकेट है उनके यहाँ जो है उसने रिहाइश इख्तियार कर ली है। ठीक है, अब सवाल ये पैदा पैदा होता है कि मिसेस विकेट है कौन? तो मिसेस विकेट भी जो थी वो इसी स्कूल की मुलाजमा थी। ठीक है, और मिस्टर चिप्स जो था वो रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद जो है वो मिसेस विकेट के यहाँ जो है वो शिफ्ट हो गया है। अगेन मैं पहले पॉइंट को रिपीट कर रहा हूँ कि जब नावल का आगाज़ हुआ है तो मिस्टर चिप्स रिटायर हो चुका है। हमने इंट्रोडक्शन टू मिस्टर चिप्स वाले में जो पहली वीडियो थी उसमें हम लोगों ने देख लिया कि कितना अरसा उसने जो है वो ब्रुकफील्ड में गुजारा। तो उसे रिटायर हुए जो है वो तकरीबन दस साल का अरसा हो गए और वो रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद जो है वो मिसेस विकेट के यहाँ क़याम करता है। और मिसेस विकेट कौन है कि वो भी जो है वो स्कूल की मुलाजमा थी। तो यहाँ पे अब वो वक्त यहाँ पे कैसे गुजारता है? ठीक है, सवाल ये पैदा होता है कि वो यहाँ पे जो है वो वक्त कैसे गुजारता है। चूँकि उसने अपनी सारी ज़िंदगी ब्रुकफील्ड में गुजारी है तो वो अब रिटायर होने के बाद भी वो अपनी लाइफ को जो है वो ब्रुकफील्ड के मुताबिक जो है वो गुजार रहा है। मीन्स कि वो जैसे जैसे स्कूल में घंटियाँ बजती हैं, ठीक है, तो वैसे जो है वो मतलब जो है वो अपने वो जो है वो ज़िंदगी चला रहा है। यानी वो रिटायर होने के बाद भी स्कूल वाली जो लाइफ थी उसकी वो गुजार रहा है। मिसाल के तौर पर चिप्स हमेशा आखिरी घंटी बजने के बाद क्लॉक को चाबी देता था, फिर वो आके सामने हिफाजती जंगला रखता, गैस बुझा देता और कोई नावल लेकर जो है वो बिस्तर पर चला जाता। यानी जैसे ही स्कूल में उसे आखिरी जो क्लास की या आखिरी पीरियड की जैसे ही बेल बजती तो वो क्या करता था कि वो मतलब अपने क्लॉक को चाबी देता था, ठीक है, और आग के सामने हिफाजती जंगला रखता, गैस बुझा देता और कोई जासूसी नावल लेकर जो है वो बिस्तर पर चला जाता और पढ़ते पढ़ते जो है वो नींद की आगोश में चले जाया करता था। तो इसी तरह उसने अपनी डेली लाइफ को जो था वो सेट किया हुआ था according to the bells of the Brookfield. यानी अगर मिसाल के तौर पर दूसरी बेल बजती तो वो चाय के लिए जो है वो उठता और अपनी चाय वगैरह तैयार करता है। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कितना उसने अपने आप को वो डीपली इन्वॉल्व था। रिटायर होने के बावजूद भी वो इदारे में ब्रुकफील्ड में कितना ज़्यादा इन्वॉल्व हुआ हुआ है कि रिटायर होने के बाद भी अपनी रूटीन को जो है वो स्कूल के मुताबिक गुजार है। नंबर सेकंड पॉइंट हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि डॉक्टर मेरीवेल। ये डॉक्टर मेरीवेल जो था he was the personal doctor of Mister Chips. तो ये मिस्टर चिप्स का जो था वो पर्सनल डॉक्टर था। He used to visit him every fortnight, means कि हर पंद्रह दिन के बाद उसका चेकअप करने के लिए आता। और मिस्टर चिप्स के मुताबिक वो हमेशा उसे यही कहता कि मतलब कि तुम्हें कोई भी किस्म किस्म का कोई मसला नहीं है, ठीक है। डॉक्टर मेरीवेल, ये आप लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन भी तैयार कर लेना कि who was Doctor Merivale, he was the personal doctor of Mister Chips, जो कि हर पंद्रह दिन के बाद उसका जो है वो आ, उसको चेकअप करने के लिए आता और हमेशा ये बात कहता कि मिस्टर चिप्स जो है वो आ, कहता कि मतलब मिस्टर चिप्स मेरे से ज़्यादा जो है वो फिट हैं, ठीक है। और साथ ये भी कहता है कि मिस्टर चिप्स जब भी मरेगा तो कुदरती मौत मरेगा, यानी इसे किसी किस्म की जो है वो बीमारी नहीं है। नेक्स्ट नंबर थर्ड पॉइंट अगर हम लोग इसकी तरफ जाएं तो Mister Chips was born in 1848, ठीक है। मिस्टर चिप्स जो था वो 1848 में पैदा हुआ, ठीक है। हमें ये नहीं बताया गया कि ये कहाँ पे पैदा हुआ, तो ये आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि he was born in 1848। Next important point है Mister Chips joined Brookfield in 1870। ये लास्ट लेक्चर में भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था कि 1870 में ब्रुकफील्ड इदारे में ही आया पढ़ाने के लिए। इससे पहले इसने एक साल, ये लास्ट लाइन यहाँ पे लिखी है कि he had already taught at Melbury Public School for one year. 1870 में इसने ब्रुकफील्ड को ज्वाइन किया और ब्रुकफील्ड को ज्वाइन करने से पहले ये एक साल मेलबरी स्कूल में पढ़ा के आया था। और वहाँ पे इसे क्या मसले मसाइल थे आपको पता है कि इसका डिसिप्लिन का प्रॉब्लम था, स्टूडेंट्स इसको तंग करते थे, जिस वजह से ये वहाँ से आ गया और कहाँ पे आ गया 1870 में, 1870 में ये जो है ब्रुकफील्ड में आ जाता है। और अब नेक्स्ट इसमें इंपॉर्टेंट बात जो आएगी <clears throat> कि when Mister Chips came for interview Weatherby was the headmaster, यानी जिस दिन मिस्टर चिप्स जो था वो यहाँ पे आया, ब्रुकफील्ड में आया, तो उस वक्त का सरबराह जो था ये आप लोगों ने ज़हन में रखना है वेदरबाय था।
उसने उसका इंटरव्यू किया, ठीक है जी, उसने उसका जो है वो इंटरव्यू किया और जो है मतलब उसे जो है वो क्लियर किया। तो उसके कहने पे जो है वो फिर जब इंटरव्यू उसका पास हो गया आप कह लें, तो फिर जो है वो मतलब जो है वो मिस्टर चिप्स यहाँ पे पढ़ाना शुरू कर देता है। सवाल यहाँ पे अक्सर आ जाता है कि वो कि how was the day when Chips came to Brookfield for interview, कि वो किस तरह का दिन था। तो इसमें आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि it was a sunny day in July, ठीक है, जुलाई का ये धूप से रोशन दिन था। When Chips came for interview the air was full of sweet smell of flowers, ठीक है, और इस वक्त जो था वो क्रिकेट मैच खेला जा रहा था ब्रुकफील्ड के मैदान में। तो जो है मतलब ये चीज़ें आप लोगों ने ज़हन में रखनी है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि उस वक्त का हेडमास्टर कौन था, यह सवाल पूछ लिया जाता है कि जब मिस्टर चिप्स पहली बार ब्रुकफील्ड में आया तो उस वक्त का हेडमास्टर कौन था, या मिस्टर चिप्स ने ब्रुकफील्ड को ज्वाइन कब किया। तो Mister Chips joined Brookfield in 1870 before summer vacation at the age of 22, यानी 22 साल की उम्र में इसने पढ़ाना शुरू किया था और 22 साल की उम्र में जो है वो ब्रुकफील्ड में वो आया। और Chips like Brookfield from the very beginning, ठीक है, और चिप्स को ब्रुकफील्ड शुरू से बड़ा पसंद आया था। और उस वक्त का हेडमास्टर, अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, Weatherby was the first headmaster. अब इसमें एक, एक इंपॉर्टेंट बात है कि 1870 में ही जो है वो जुलाई के महीने में जब उसने इंटरव्यू किया, लेकिन इसके चंद एक माह के बाद, ठीक है, चंद एक माह के बाद जो है वो वेदरबाई की डेथ हो जाती है, ठीक हो गया, वेदरबाई की डेथ हो जाती है। अब एक और इसमें पॉइंट ऐड कर लें कि जब मिस्टर चिप्स जो था वो यहाँ पे इंटरव्यू दे रहा था वेदरबाई को, तो वेदरबाई जो है वो मतलब उसे नसीहत करता है कि तुमने शुरू से ही जो है वो सख्त रवैया अपनाना है, ठीक है, और उसे मजीद ये भी कहता है कि अपना जोश व जज्बा जो है वो तुम ब्रुकफील्ड को दो और इसके बदले में ब्रुकफील्ड तुम्हें कुछ ना कुछ ज़रूर देगा। तो ये कोटेशंस आपके क्वेश्चंस में भी आएंगी कि सवाल ये जो अक्सर आ जाता है कि वेदरबाई ने कौन क्या नसीहत की थी मिस्टर चिप्स को, तो वेदरबाई ने यही नसीहत की थी कि तुमने अपना जोश व जज्बा जो है वो ब्रुकफील्ड को दो, इसके बदले में ब्रुकफील्ड तुम्हें कुछ ना कुछ वापस देगा। और दूसरी इसने नसीहत क्या की थी कि नज्म जो ज़ब्त है उसको शुरू से कायम रखना, ठीक है। इन दो नसीहतों के ऊपर जो है वो मिस्टर चिप्स ने बड़ा काम किया, ठीक है, यानी जब वो पहले दिन अपनी क्लास लेने के लिए गया तो इसी इन्हीं दो नसीहतों के ऊपर उसने जो है वो एडवाइसेस के ऊपर उसने काम किया और इसका रिजल्ट भी बड़ा अच्छा निकला। और इसमें इंपॉर्टेंट बात कि चिप्स का जो फर्स्ट डे था, तो फर्स्ट डे से आने से पहले पहले जो है वो समर वेकेशन में जो है वो वेदरबाई की डेथ हो जाती है। और नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों ने ज़हन में रखना है कि 1870 में दूसरा हेडमास्टर आ गया था जिसका नाम था मेल्ड्रम। ये प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने इस बात को डिस्कस कर लिया था। तो it was a September sunset in 1870 that Mister Chips took his first class. तो सितंबर के माह में 1870 में ही जो है वो मिस्टर चिप्स ने अपनी जो है वो पहली क्लास दी, ठीक है जी। अब ये जो पहली क्लास थी उसके लिए एक बड़ा जो था वो कह लें कि आजमाइश थी, ठीक है। और।
उसे सबक की तैयारी की जो है वो क्लास लेने की होलनाक बड़ी एक आजमाइश से जो है वो गुजरना पड़ा, ठीक है। चूँकि यहाँ के जो स्टूडेंट्स थे वो वो भी मतलब बद तहजीब थे, ठीक है। और लेकिन चूँकि चिप्स के जहन में वेदर बाई की अल्फाज घूम रहे थे कि तुमने शुरू से ही सख्त रवैया अपनाना है, तो उसने जो है वो जैसे ही वो क्लास में आया तो किसी ने जो है वो शरारत की, ठीक है, तो फ़ौरन ही मिस्टर चिप्स ने जो है उसे पॉइंट आउट किया और इसे जो है वो सज़ा दी, ठीक है। आ, जिसका नाम उस बच्चे जिस बच्चे को पहले ही दिन मिस्टर चिप्स ने जो है वो सज़ा दी उसका नाम था कॉली, ठीक है जी। तो ये कॉली जो है ये नाम आप लोगों ने जहन में रखना है कि Mister Chips joke when he met Collie. तो ये कॉली जो था वो पहला स्टूडेंट था जिसको मिस्टर चिप्स ने जो है वो सज़ा दी, ठीक है जी। तो यहाँ पे मजीद इसी चैप्टर में हमें थोड़ा सा पास्ट के बारे में जो है वो बताया गया है कि Collie was the first student Mister Chips punished, कि मिस्टर चिप्स ने जिस बच्चे को सज़ा दी उसका नाम कॉली था। फिर इसी चैप्टर में हमें मजीद बताया जाता है कि 25 साल के बाद 25 साल के बाद इसी कॉली का बेटा जो है वो आता है। 25 साल के बाद इसी कॉली का जो बेटा जो है वो आता है और वो वो भी क्लास में जो है वो शरारत करता है। तो मिस्टर चिप्स उसे क्या कहता है कि तुम्हारा बाप जो है वो पहला वो शख्स था जिसे मैंने सज़ा दी थी, ठीक है, वो उस वक्त सज़ा का मुस्तहिक था और तुम इस वक्त सज़ा के मुस्तहिक हो, ठीक हो गया। ये पच्चीस साल के बाद के वाक़या है। फिर अगले पच्चीस साल के बाद एक grandson of the first Collie, यानी ये जो पहला कोली था इसका पोता आ जाता है, ठीक हो गया, और वो भी जो है क्लास में शरारत करता है। तो मिस्टर चिप्स के क्या के क्या अल्फाज थे कि कहता है कि your grandfather was a stupid fellow, कि तुम्हारा बाप जो था वो भी एक स्टूपिड फेलो था, even his father was not a good. और ये भी कहता है कहता है कि तुम्हारा बाप भी जो है कोई अच्छा इंसान नहीं था, ठीक है, और कहता है लिहाजा तुम्हारा दादा भी अच्छा नहीं था, तुम्हारा बाप भी अच्छा नहीं था, लेकिन तुम उन दोनों से जो है वो ज़्यादा बदतमीज। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों ने इवेंट ज़हन में रखना है कॉली का कि क्या ये इवेंट जो है। तो उम्मीद है कि ये आप लोगों को मेन इवेंट्स जो हैं वो पॉइंट समझ में आ गए हैं कि ये कौन कौन से पॉइंट्स हैं। ये चैप्टर नंबर वन की टेक्स्ट को हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया, लेकिन इनके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस कर लिए। तो ये समरी थी, ये जो मेन इवेंट्स आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि बोर्ड के पेपर में आते हैं, तमाम बोर्ड्स के लिए, पंजाब के सारे बोर्ड्स के लिए जो है वो चैप्टर वन वन में से जो जो से सवाल आते हैं। तो ये मोस्ट रिपीटेड जो है वो पास्ट पेपर्स को यहाँ पे, क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। What was the real name of Mister Chips? ठीक है, पहला सवाल है कि मिस्टर चिप्स का असल नाम क्या था। तो इसका जो असल नाम था वो चिपिंग था, लेकिन लोग जो है उसे बड़े प्यार से मिस्टर चिप्स बुलाते थे। Chips real name was Chipping, लेकिन लोग उसे जो है he was called Chips lovingly, कि लोग प्यार से उसे जो है वो चिप्स ही बुलाते थे। क्वेश्चन नंबर टू है who was Merivale. तो ये हम लोगों ने पहले डिस्कस कर लिया है कि Merivale was the personal doctor of Mister Chips, he used to visit him every fortnight. और वो उसे क्या कहता, क्या कहा करता था कि तुम जब भी मरोगे एक कुदरती मौत मरोगे।
Who was Weatherby and what did he advise Mister Chips? कि वेदरबाई कौन था और उसने क्या नसीहत की मिस्टर चिप्स को? तो आपको पता होना चाहिए कि वेदरबाई जो था वो पहला हेडमास्टर था ब्रुकफील्ड का, और जब मिस्टर चिप्स जो है वो इंटरव्यू देने के लिए आया ब्रुकफील्ड में, और उसने क्या नसीहत की थी मिस्टर चिप्स को? मिस्टर चिप्स को उसने यही कहा था कि तुमने शुरू से जो है वो सख्त रवैया अपनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did Mister Chips measure time after retirement? Mister Chips अपना टाइम कैसे गुजारता था? तो अपना टाइम कैसे गुजारता था? According to the bells of the Brookfield. Brookfield की घंटियों के मुताबिक वो अपना वक्त जो था वो गुजारता था, और ब्रुकफील्ड की घंटियों के मुताबिक उसने जो अपना टाइम जो था वो सेट किया हुआ था। When did Mister Chips join Brookfield? तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए क्वाइट ऑब्वियस है। 1870 was the year when Mister Chips joined Brookfield. Why did Mister Chips not like Melbury? Melbury school को क्यों पसंद नहीं करता था? क्योंकि उसे वहाँ पे डिसिप्लिन के प्रॉब्लम्स थे, स्टूडेंट्स उसे तंग करते थे, जिस वजह से उसे जो है वो इदारा छोड़ना पड़ा, और एक ही साल के बाद जो था वो वो उसने ब्रुकफील्ड आके ज्वाइन कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did when did Mister Weatherby die? तो आप लोगों ने ये ज़हन में रखना है कि अठारह सौ सत्तर में जो है वो एटीन सेवेंटी में जो है जो है उसकी डेथ हो जाती है वेदरबाई की। Why and how did Mister Chips punish his first student at Brookfield? ठीक है, तो ये कॉली था जिसने शरारत की थी। And what did Mister Chips say to the son of the first coolie? तो ये भी हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है कि मिस्टर चिप्स 25 साल के बाद जो था वो पहले चिप्स पहले कोली के बच्चे को क्या कहता है कि तुम्हारा बाप वो पहला शख्स था जिसे मैंने सजा दी थी। He deserve it then and you deserve it now. वो उस वक्त सजा का मुस्तहिक था और तुम इस वक्त सजा के मुस्तहिक हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did Mister Chips say to the grandson of the first coolie at Brookfield? ठीक है, कि मिस्टर चिप्स ने जो है वो जो फर्स्ट कॉली था उसके पोते को क्या कहा, उसके पोते को क्या कहा था कि that his grandfather was a stupid fellow, even his father was not a good fellow, however he was the biggest fool of the lot. Question next है, how did he feel when he remember his past? कि जब वो अपने माजी को याद करता तो वो आ, कैसा फील करता? तो मतलब वो खुशी भी होता अपने माजी को याद करके, गमी को भी याद करता। ठीक है, अब ये क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन जो है वो इंशाल्लाह नेक्स्ट चैप्टर्स में आती रहेगी कि वो खुश क्यों है और गम क्यों है। तो यहाँ तक आज का चैप्टर नंबर वन ख़त्म हुआ। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके खुलासा जात के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चैप्टर नंबर वन के क्वेश्चंस दिए होंगे, लेकिन आप लोगों ने इन्हीं क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लेना है। इन्हीं में से इंशाल्लाह जो है वो बोर्ड के पेपर में सवाल आते हैं। ये मोस्ट रिपीटेड है और इंशाल्लाह इसी में से जो है वो आ, सवाल आएंगे। थैंक यू जी, अल्लाह हाफ़िज़।